जवाली की लुधियार जायत में महिला के साथ छेड़ छाड का मामला सामने आया है जिस पर जवाली थाना में बाकाइदा शिकायत दर्ज हुई महिला ने शिकायत में बताया है कि सुभा करीब साड़े आठ बजे वह अपने बेटे को स्कूल बस में चड़ा कर घर वापस आ रही थी तो सुनसान रास्ते में एक जगहा कार खड़ी थी कार के बाहर खड़े व्यक्ति ने मुझसे मुबाइल नबर मागा लेकिन मरा करने पर वह जबर्दस्ती और छेड़ खानी करने लगा इसके बाद कार में बैठे आने दो व्यक्तियों ने शिकायत करने पर जान से मारने की धम की दी एस्पी नूरपुर सुरेंद्र शर्मा ने बताया की महिला से छेड़ चाड़ का मामला सामने आया है इस्थाना जुआली में अधिकारियों ने महिला के बयान के आधार पर आरोपी विक्रम चौधरी, केतन चौधरी और सुमित विसला के खिलाफ शिकायत दर्ज कर ली है दिवे हिमाचल टीवी के लिए जिवाली से संजीव राना की रिपोर्ट लोग तंत्र के पक्षधर, अपराध रहित और देश प्रेम से प्रेरित नागरिक जन एकता पार्टी की हिमाचल प्रदेश राज्य कारिकारिनी, जिलाव खंड स्तरिय कारिकारिनी और विधान सभा चुनावों में उमीदवार बनने के लिए और जन एकता पार्टी डाट कॉम या मोबाइल नमबर 9758-59-500 पर संपर्क यां मेसेज करें राजनितिक रूची वयोगिता रखने वाली युवापीड ही विशेश आमंत्रित है